राश्टपती चुनाओ को लेकर उल्टी गिनती शुरू हो गई है। वह तीन टर्म हजारी बाग लोगसभाश्चत्र का प्रतिनी धित्व कर चुकी है यश्वन सिना के पुत्र जैन सिना भाजपा से सांसद है पिता यश्वन सिन्हा के द्वारा छोड़ी गई लोकसभा सीट से भले ही जैन सिन्हा हजारे बाग का प्रतिनिधित्व संसब में कर रहे हैं लेकिन राश्टपती चुनाओं में ऐसा सीन बना है कि पिता को पुत्र का ही वोट नहीं मिल रहा है जैन सिन्हा ने पूर में ही यह गोशना कर दी है कि उनका वोट पार्टी के अधिकरित प्रत्याशी को जाएगा जाहिर है यश्वन सिन्हा अपने पुत्र के वोट के लिए भी मोहताच रह जाएंगे जार्खन के वोटों के आखरों पर गौर करें तो अपने ही राज्जे में यश्वन सिन्हा बुरी तरह से हार रहे है राश्पती चुनाओं में NDA की प्रत्याशी द्रौपदी मुर्मों को जार्खन मुक्ति मोर्चा ने समर्थन देने की घोशना कर दी है पाटी सुप्रीमों शीबू सोरेन ने गुरौवार को इसकी घोशना की इस सिद्रौपदी मुर्मों को जार्खन में बीजेपी और आसु के बाद जामुमों का भी समर्थन मिल गया है इसके साथ ही राश्टपती पद की एंडिये प्रत्याशी को राज्जे से कुल 22,808 वोट मिलना तय है जार्खन में वोट का वैलियो 28,256 है राश्टपती चुनाओं में आबादी के मुताबिक जन प्रतिनिधियों के वोटों के हीमत तय होती है विधान सभा के 80 विधायक, लोग सभा के 14 और राज्जे सभा के 6 सदस से राश्टपती चुनाओं में वोट डालेंगे जार्खन के एक विधायक के वोट का मुले 186 है इस बार सांसदों का वोट वैलियो 708 से घट कर 700 है इस लिहास से 14,000 वोट वैलियो है जबकि विधायकों का वोट वैलियो 14,256 है अगर दोनों को जोड़ दिया जाये तो जार्खन में कुल वोट वैलियो 28,256 है भाजपा, आजसू, जामुमो और कॉंग्रिस को छोड़ कर माले, NCP और राजत के एक एक विधायक है इसके अलावा दो निर्दल ये विधायक है न्यूजविंग की ब्यूरो रिपोर्ट